बहुत सारे लोग ऐसा चाहते हैं कि वो अपने नॉर्मल WhatsApp अकाउंट को Business WhatsApp Account पे कन्वर्ट करें, क्योंकि वो अपने बिजनेस को व्हाट्सएप अकाउंट से मार्केटिंग करना चाहते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप अपने नॉर्मल WhatsApp अकाउंट को बिजनेस अकाउंट पे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले चले जाना है आपके Personal WhatsApp Account पे। ये देख सकते हैं, ये हमारे Personal WhatsApp Account है। इसके लिए हम थ्री डॉट्स पे टैप करेंगे और सेटिंग्स पे टैप करेंगे। उसके बाद हमें टैप करना है चैट्स पे। चैट पे आने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और टैप करना है Chat Back up ऑप्शन पे। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपके गूगल अकाउंट को सिलेक्ट करना है और उसके बाद नीचे का जो इंक्लूड वीडियोस का ऑप्शन है उसे आपको मेक श्योर करना है कि ये टर्न ऑन है। उसके बाद आपको ऊपर जाना है और टैप करना है बैकअप ऑप्शन पे और इसे करने से आपके व्हाट्सएप चैट का बैकअप शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ से हमारे व्हाट्सएप अकाउंट का काम ख़त्म। अब हम व्हाट्सएप से निकल जाएंगे और चले जाएंगे फ़ोन के सेटिंग्स पे। उसके बाद हमें टैप करना है ऐप्स पे और यहाँ से हमें व्हाट्सएप चूज़ करना है, जिस व्हाट्सएप पे हमारा पर्सनल अकाउंट है। और उसके बाद हमें टैप करना है फोर्स स्टॉप पे। अब टैप करेंगे स्टोरेज ऑप्शन पे। यहाँ पे पहले क्लियर कैश करेंगे और उसके बाद क्लियर डेटा कर देंगे। क्लियर डेटा करने से आपका जो Personal WhatsApp Account है वो व्हाट्सएप से Log Out हो जाएंगे। ये देखिए, यहाँ पे आप व्हाट्सएप पे जाएंगे तो आप देख पाएंगे आपका अकाउंट यहाँ पे अब नहीं है। तो अब हम यहाँ से निकल के चले जाएंगे व्हाट्सएप बिजनेस ऐप के एप्लीकेशन पे। अगर आपके फ़ोन पे ये ऐप नहीं है, आप सिंपली प्ले स्टोर पे जाएं और व्हाट्सएप बिजनेस लिख के सर्च करें और उसे डाउनलोड कर लें। उसके बाद आपको व्हाट्सएप ओपन करना है। यहाँ से आपको टैप करना है एग्री एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे। इस जगह पे आप चाहे तो दूसरा फ़ोन नंबर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि आप अपने Personal WhatsApp Account को Business WhatsApp Account पे कन्वर्ट करना चाहते हैं, इसीलिए आपको यहाँ पे वही नंबर एंटर करना है जिस नंबर पे आपका Personal WhatsApp Account खुला हुआ था। अब आपके सामने जो पॉपअप आए हैं उसे देख के बिल्कुल भी ना घबराएं, क्योंकि आपने इसी नंबर से एक Personal WhatsApp Account क्रिएट किए थे, इसीलिए आपके सामने ये पॉपअप आए हैं। लेकिन फिर भी आप इस नंबर से Personal WhatsApp Account को Business WhatsApp Account पे कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके लिए आप कंटिन्यू पे टैप करें और उसके बाद आपके फ़ोन पे वेरिफिकेशन कोड आने का इंतज़ार करें। आप जब यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड के लिए इंतज़ार करेंगे, ऊपर पॉपअप पे आप देख पाएंगे कि आपके सामने ऐसे लिखा आएंगे कि आपके पास वेरिफिकेशन कोड नहीं लाया जा सकते। तो आपको बस कॉल ऑप्शन पे टैप करना है और एक वेरिफिकेशन कोड के कॉल के लिए रिक्वेस्ट करना है। अब कॉल के ज़रिए आपको जो वेरिफिकेशन कोड मिला है उसे आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है ताकि आपका कॉन्टैक्ट्स नंबर को व्हाट्सएप ट्रैक कर पाए और जितने सारे परमिशंस आएंगे सारे परमिशंस को अलाउ कर देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका लिए हुए बैकअप रिस्टोर करने की ऑप्शंस दिखाई दे रहा है, इसलिए आपको यहाँ से रिस्टोर पर टैप करना है और लिए हुए बैकअप को रिस्टोर कर लेना है। टैप नेक्स्ट। अब यहाँ पे आपको अपना बिजनेस नाम सेट कर लेना है और नीचे आपको बिजनेस कैटेगरी चूज करना है। अब टैप करें नेक्स्ट पे। अब यहाँ पे आपके सामने काफ़ी सारे सेटिंग्स के ऑप्शन आ जाएंगे, तो हम इसे यहाँ से अभी के लिए not now कर रहे हैं। यहाँ से आपको select backup frequency tap करना है और आप चाहे तो आपके प्रायोरिटी के हिसाब से डेली, वीकली, मंथली भी बैकअप कर सकते हैं और अगर आपके मर्जी है तो आप इसे बैकअप नहीं भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम मंथली पर चूज़ करते हैं और उसके बाद यहाँ से हमारे गूगल अकाउंट को चूज़ कर लेंगे। और अगर आप किसी दूसरे अकाउंट यूज़ करना चाहते हैं तो ऐड अकाउंट पर टैप करके यहाँ पे अकाउंट ऐड कर ले। अब करें टैप डन। तो ये बन चुका है हमारा WhatsApp business account. Personal account का सारे डेटा का बैकअप हमने लिए थे, ये सारे डेटा हमारे बिजनेस अकाउंट पे आ चुके हैं। इसका मतलब हमारे व्हाट्सएप अकाउंट अब पर्सनल से बिजनेस अकाउंट बन चुके हैं। इसी तरीके को फॉलो करके आप भी अपने Personal WhatsApp Account Ko Business WhatsApp Account पे कन्वर्ट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं हमारे ये वीडियो आपको पसंद आए होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अलविदा।